और इसके यही नहीं, ये देखिए, ये मिसाइल की सबसे बड़ी की खासियत क्या है कि ये मिसाइल सामने से फायर नहीं करती है। पहले हम लोग इसे सामने से फायर करते थे। इस टाइप की मिसाइलों में घाटा क्या होता है कि आपको जहाज़ का मुँह भी आगे ही रखना पड़ता है। जैसे मान के चलिए उधर दुश्मन का जहाज़ है तो ऐसे मिसाइल थोड़े आएगी, आपको जहाज़ भी घुमाना पड़ेगा। लेकिन भारत ने इसको इतना एडवांस बनाया है कि आगे अब रखने की ज़रूरत ही नहीं है। इसमें वर्टिकल लॉन्च है, पहले ऊपर चल जाएगा, उसके बाद कहिए कि किन्ने मुड़ना है। अब मान के चलिए 90 डिग्री चला गया, अब किधरों मोड़ दीजिए, उसको क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन अगर ऐसे रहेगा तो फिर पीछे तो नहीं मार सकता, ये कहीं भी रहेगा 360 डिग्री पे मार सकता है। यही वाला खरीद रहा है लोग, पूरी दुनिया का सबसे तेज और ये क्रूज मिसाइल है, बेहतरीन। भारत के पास जो है वो तो स्टील थे, रेडारों में नहीं आएगा। तो हम लोग का नेवल वर्जन तैयार है और एयरफोर्स वाला भी वर्जन तैयार है। तो अगर वो नेवी का खरीदा है तो अगले दिन एयरफोर्स का भी खरीदेगा। एयरफोर्स के अलावा ज़मीन पर भी मार करने वाला अवेलेबल है, ये भी खरीदेगा वहाँ पे। अब पानी के अंदर से बताइए तो मिसाइल कहाँ से आया है? तो पानी के अंदर कोई पनडुब्बी होगी, वही छोड़ी है यहाँ पे। हमारे पास हर टाइप का ब्रह्मोस है। तो भारत पहली बार, बचपन में हम लोग देखते थे भारत खाली हथियार खरीद रहा है, अब इतना खुशी होता है कि भारत हथियार अब बेच भी रहा है।